UTTAR PRADESH मंत्रिमंडल से थोड़ी देर पहले इस्तीफा देने वाले Dharam Singh Saini हमारे साथ हैं। बीजेपी सरकार में आप मंत्री रहे सैनी जी, और अचानक क्या हुआ, क्यों ऐसा हुआ कि आपको इस्तीफा देना पड़ा?
देखिए, अचानक नहीं, ये बहुत पहले से आगसू लग रही थी। आपने देखा होगा जब हाउस में लगभग एक चा-, एक सौ चालीस विधायकों ने धरना दिया, वो सरकार की दलित पिछड़ा विरोधी नीतियों के कारण ही वो धरना दिया गया था सदन में, लेकिन उस धरने को दबा दिया गया। उन विधायकों को बुला करके जिस तरीके से धमकाया गया, डराया गया, उन्हें जेल भेजने का डर दिया गया, उनके घरों पर बुलडोजर चलाने का उन्हें भय दिखाया गया, तो उनकी जबान को दबा दिया गया। लेकिन सब लोग समय का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि वो जब ये देख लिया कि किसी भी तरीके से इस सरकार को हम फिलहाल नहीं हटा सकते, तो समय का इंतजार करने लगे। मैं ही नहीं, अभी अभी देखिए जितने वो एक सौ चालीस विधायक और जो मंत्री लोग थे वो सब आहिस्ता आहिस्ता बीस तारीख तक इस्तीफा देंगे और बहुत बड़ा भूचाल भारतीय जनता पार्टी में आने वाला है। वो हम आ, समाजवादी को कह रहे हैं कि डूबता जहाज है, मैं कह रहा हूं कि आज भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADESH में डूब-, डूबता हुआ जहाज है।
आप तो पहले मायावती सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे, फिर आपको यहाँ राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार बना दिया गया, तो ये सब बातें कभी आपने फोरम पर रखी नहीं राष्ट्रीय नेतृत्व?
नहीं, मैंने रखी है, लेकिन हम अपनी औकात का पता चल गया था छह महीने के अंदर ही कि भारतीय जनता पार्टी में बैकवर्ड और दलित के समाज के लोगों के की क्या औकात है। उस औकात का जब पता चल गया तो हमने ज्यादा आवाज बुलंद करने का प्रयास किया, लेकिन मैंने बताया कि उसी माध्यम से उसी बात को लेकर के सदन में धरना दिया गया था सरकार के खिलाफ, उनकी आवाज दबा दी गई, उनकी आवाज दबा दी गई और जिस जिस तरह की उन्हें धमकियां दी गई थी, इसलिए वो बेचारे शांत हो गए, समय का इंतजार कर रहे हैं।
सुनवाई नहीं हुई।
ये हम लोगों ने मोर्चा खोल दिया, अब सब लोग आहिस्ता आहिस्ता बीस तारीख तक जो है काफी संख्या में भारतीय जनता पार्टी छोड़ने का काम करेंगे।
आज क्या बातचीत हुई अखिलेश से मिलके, अखिलेश यादव से क्या रहा, क्या ऐसा लगा?
अखिलेश यादव जी बहुत अच्छे नेता हैं। आज जिस तरीके से सत्कार उन्होंने हम लोगों का किया है, विशेषकर मेरा, आ, बहुत अच्छा लगा। जैसे कि पारिवारिक व्यक्ति हो, बहुत मिलनसार हो और पिछड़ों के और दलितों के हकीकत में मसीहा हूँ, तो मैं उन्हें साधुवाद देता हूँ और ईश्वर से कामना करता हूँ कि हकीकत में मैं ये दस मार्च को मुख्यमंत्री की शपथ ले UTTAR PRADESH की।
अच्छा, जितने नेता छोड़ रहे हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य गए, फिर जो है दारा सिंह चौहान गए, आप ये कह रहे हैं कि ये जो बाहर से लोग आए थे वो जा रहे हैं, वो कोयला है, वहाँ अंधकार था, ये लोग जो गए हैं।
वो कोयला था या अंधकार है, वो सरकार बनाने में माहिर है। सत्रह में इनकी बनाई थी, अब बाईस में उनकी बनाएंगे। अब कोयला और अंधकार तो वो अपने आप दिख जाएगा कि कौन कोयला है और कौन अंधकार है।
अच्छा, स्वामी प्रसाद मौर्य जी कह रहे हैं हमारे साथ और बड़ी ताकत है, आपको लगता है कि अभी और मंत्री इस्तीफा देंगे?
मैंने बताया ना, एक सुबह ही कल और आने वाला है, जल्दी क्या नाम सुबह ही इस्तीफा होगा एक और, और ये क्रम बारी बारी चलता रहेगा, इसके आप देखते रहिएगा।
तो आपको मनाने की कोशिश नहीं की बीजेपी ने?
मनाने से क्या, पांच साल हम लोगों का शोषण जिस तरीके से किया गया, मनाते रहे, उसे मनाने से क्या लाभ है?
सुना दिल्ली से टेलीफोन आ रहे थे, आपको हवाई जहाज लाने के लिए लगाया गया था, आपको ढूंढा जा रहा था।
हाँ, तो वो तो प्रयास, वो तो प्रयास तो सब किए जाते हैं, लेकिन जब मैंने कहा कि जब तीर से कमान निकल जाता है तो वो वापस नहीं आता।
आप लगातार चुनाव जीतते रहे, बसपा में भी जीते, फिर दोबारा जीते, बसपा से लोक लेखा समिति के चेयरमैन रहे, कैबिनेट मंत्री रहे, तो आपको उचित सम्मान जब शुरू में नहीं मिला तो आपको ये बात कहनी चाहिए थी, आप जिनके साथ आप गए थे।
हमने अपने प्लेटफार्म के थ्रू हमने कहा था, लेकिन वहाँ एक केवल एक विशेष विशेष समाज को महत्व दिया जा रहा था, तो उसके जो है क्या नाम प्रभाव में हम लोगों को दबाया जा रहा था, इसलिए हमें सम्मान नहीं मिला।
यहाँ आपका दर्जा ही नीचा हो गया था। तो ये आपका टिकट पे आज बात फाइनल हो गई।
मैं उनके व्यवहार से, उन्होंने मुझे कहा टिकट भी और सम्मान जो भी चाहिएगा वो आपको मिलेगा, लेकिन मैंने उनके जिस तरीके से डेढ़ घंटा उनकी मुलाकात मेरी और अखिलेश जी की हुई है, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि ऐसे नेता के साथ तो टिकट, मंत्री, संतरी सब बेकार है, ऐसे नेता के साथ तो रह करके वैसे ही काम करने में आनंद बहुत आएगा। तो वो आ, मैं जहां तक समझता हूं कि उन्हें पीड़ा है पिछड़े दलितों के लोगों की, और उन्हें उचित सम्मान देने का वो काम करेंगे।
कितनी सीटें इस बार आप लोग लेकर आएंगे?
अब देखिए तीन सौ पार होंगे हम।
तो Dharam Singh Saini जी थे जो बता रहे हैं कि UTTAR PRADESH में वो पांच साल मंत्री तो रहे, लेकिन चुपचाप रहे, उनकी सुनी नहीं गई। पिछड़ों की, दलितों की बातें वहां पर राष्ट्रीय नेतृत्व तक भी पहुंचाई गई, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए। अभी वो ये दावा कर रहे हैं कि और भी लोग हैं जो मंत्री पद से और विधायक पद से इस्तीफा देंगे, और वो ये भी कहते हैं कि आने वाली सरकार समाजवादी सरकार होगी और ढाई सौ तीन सौ की पार होगी। कैमरामैन जितेंद्र के साथ VIRENDRA SINGH, Bharat Samachar, लखनऊ।